FBD News पर पेश है श्री गंगानगर हन्मानगड की टॉप टैन खबरे तारवन्दी क्रॉस करने का प्रयास किया पाग उस्पैटिय भारतिय जवानों को देख कर वापिस भाग गए मौके पर दो-तीन लोगों के भारतिय सिमा में आने की निशान है पलिस ने B.S.F. की ओर से अग्यात पाग उस्पैटियों के खिला तेरा चौदा विदेशी एक्ट और तीन पासपोर्ट एक्ट के तहट मुकत्मा दर्च किया है राजसान प्रदेश में उन्चा स्थाने निकाय के चुनाव के लिए आदश आजा संहिता लागू हो चुकी है श्री गंगा नगर हनवानगर और सुरतगर सहीत अन्य निर्वाचन शेत्रों में अब जन प्रतिनीधी सरकारी गाड़ी से नहीं जा सकेंगे मंत्री अगर इन शेत्र में सरकारी दोरे पर जा रहे हैं और बीच में निकाय चुनाव शेत्र है तो उन्हें गारी से उतरना होगा शेत्र खत्म होने के बाद ही वे सरकारी वहर में बैठ पाएंगे उलेखने हैं कि प्रदेश में स्थानिया निकाय चुनाव 4 चरणों में होने हैं चुनाव के पहले चरण के तहट 15 दिन बार 16 नमंबर को पाश्रतों के लिए मद्दान होगा उसके बाद 19 नमंबर को मद्द करना होगी श्री गंगानगान नगरपश्र चुनाव के लिए आज से नमंगन भनने का काम शुरू हो गया है अब नमंगन भनने का सिलसिला चलेगा नमंगन पत्र में जो भी जानकारिया निर्वाचन आयोक की ओर से चाही गई है वो जानकारी देनी ज़रूरी होगी अगर कोई प्रत्याशी गलत जानकारी देता है तो उसका नमंगन पत्र निरस्त भी हो सकता है नमंगन पत्र में कोई कॉलम खाली नहीं छोड़ा जाएगा अगर कोई बात लागू नहीं होती है तो कॉलम में लागू नहीं होता अथवा शुन्य लिखना होगा नामांखन भरते समय नामंगन पत्र में प्रत्याशियों को नाम, पीता या पती का नाम आयू, निवास पत्र विभार का पता आधी बताना होगा श्री गंगानगा नगापरशे चुनवा में प्रत्याशी बनाने के लिए राजनेतिक दल्ग जल से जल तिकट वित्रन का दावा तो कर रहे हैं लेकिन इस महत्वपूर्ण कारे के लिए उनकी धीमी चौल से ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा इस बीच आस चुनवा मैदान में उतरने के लिए नामंगन प्रिक्रिया भी शुरू हो गई है नामंगन प्रिक्रिया के लिए महज च्वाद इन्शेश है पास नमंबर तक ही नामंगन किया जा सकता है अब यदे टिकट विद्रन में देरी होती है तो इससे बाग्यों को बढ़ावा मिलेगा इसका कारण टिकट के दावेदारों का अपनी टिकट पकी मानते हुए नामंगन दाखिल किया जाना रहेगा राजसान राजे की उन्चास नगर पालिकाओं में आम चुनाओं को लेकर कायक्रम की घुशना की जा चुकी है इन शेत्रों में पोस्टर, बैनर, कटाउट और होर्डिंग साधी के प्रदेशन को प्रतिवन्दित किया गया है साध्युनिक स्थानों पर होर्डिंग साधी के प्रदेशन पर राजसान संपत्ती वीरूपन रोगठाम के प्रावधानों की पाल्मा सुनुशित करने के लिए मुखे निर्वाचन अधिकारी शाम सिंग राजपुरोहित ने श्री गंगानगर जिला कलेक्टर को दिशा ने देश दिये हैं राजपर ने एक नमंबर से श्री गंगानगर सहित प्रदेश के सभी जिलों में मूंग की नियुनितन समर्थन मोले पर खरीद शूरू कर दी है हालांके दोपह तक राजपर द्वारा खरीद शूरू करने की जानकारी नहीं थी इस बार जिले के 16 केंडरों पर मूंग की सरकारी खरीद की जाने प्रस्तावित है राजपर द्वारा मूंग खरीद के लिए समन्नित केंडर प्रभारियों को निर्देशीत किया जा चुका है एक नमबर से केंडर पर आने वाले किसानों से 7,050 पर प्रतिव केंडर के दर से खरीद की जाई सुरतगर में दो दिन पहले अपने अपने घर से लापता यूवक यूवती की नहर में गिने की आशंका जताई गई है रजियसर पुलिस कमर सेंड लिफ्ट कैनाल में दोनों की तलाश कर रही है गुरुवार दोपहर को नहर किनारे, बाइक, मोबाइल पून और दोनों की आईडी मिलने से उनके नहर में छरांग लगाने की आशंका जताई गई है ASI सुझन मीना ने बताई कि रजियसर स्टेशन के निवासी, वेद प्रकाश और महाजन पुलिस्ताना शेत्र के गाउं की बलेची की रहने वाली यूवती 30 अक्टूबर से अपने अपने घर से लापता है श्री गंगानगर नगर परिशा चुनाओं में तवज्जों न मिलने के वज़े से गंगानगर विधायक राजकबार गौड ने शुकरवार सुबह एक मैरिज पैलेस में अपने समर्थकों की बैठक बुलाए उन्होंने बैठा के बाहने एक तरह से शुक्ती प्रदेशन किया पैलेस में आयोजित सभा के दोनान गौड के समाथक और कारेकरता पहुंचे अपने संबोधन में वक्ताओं ने कॉंग्रेस पार्टी को ये संदेश देने की कोशिश की कि विधाय गौड को उपेशित नहीं किया जा सकता सभा की शुरुवात में आगनतुकू का परिचे स्वाकत हुआ विधाय गौड ने अपने संबोधन में सुशाषन और बहतर विकास के लिए अच्छे लोगों को जिताने का आवान करते हुए कहा कि मदाता उन्हें जिताएं जो उनके लिए काम का सके उनकी वाड की गलियां और सड़ के बनवा सके रासा निर्वाचोन आयोंग ने नगरपाली काम चुनाव को लेकर राज के वाहनों पर प्रदेशित विध्यापनों को हटाने के आदेश दिये हैं राजे के मुख्य निर्वाचोन अधिकारी शाम सिंग राज पुरोहित ने श्री गंगनगर जिला करेक्टर कोर ने देश दिये हैं कि राजेपत परिवाहन निगम एवन सरकार द्वारा जिलास्तर पर संचाली किये जा रही बसे या वाहनों पर राज के विग्यापनों के प्रदेशित किये जाते हैं चुनाव के दरान ऐसे विग्यापनों के प्रदेशित रहने से आचाल संहिता के लोंगन के संभावना रहती है बिलापर्शत परिसर में नामांकन पत्र दाखिल करने की शुरूआत हो गई वार नमर 53 के एक महिला उमीद्वार ने अपना नामांगन पत्र दाखिल किया सुबह से ही चार ARO और चार प्रिंसिपल यहां पहुंच चुके थे इसके अरावा पुलिस जापता भी लगाया गया पहले दिन उमीद्वारों में नामांगन पत्र दाखिल करने के लिए कोई उच्छाहन नहीं देगा गया दोनों ही पार्टियों ने अभी तक उमीद्वारों की घुशना नहीं की है अधिकारी उमीद्वारों की बाट जो होते नज़राएं अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महतवपुन खपरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्प्टी न्यूज को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर